नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का number one YouTube channel LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। लोकसभा चुनाव में बड़ी भूमिका निभाने वाले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेचैनी साफ देखने को मिल रही है। दरअसल बात यह है कि वो इस लोकसभा चुनाव जो कि 2019 का हो रहा है उसमें वो भागीदार नहीं बन पा रहे हैं। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव रांची के रिम्स अस्पताल में इलाज करा रहे हैं, सजा याफ्ता है चारा घोटाले से जुड़े एक मामले में और उनकी बेचैनी साफ साफ जाहिर होती है उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को देखकर। हम बात करें Facebook की, हम बात करें Twitter हैंडल की, या फिर हम बात करें सोशल मीडिया के कोई और ज़रिए की, लालू प्रसाद यादव लगातार उस पर एक्टिव हैं। लालू प्रसाद यादव Jail से रहते हुए आखिरी दौर में, जो कि 19 मई को होने जा रहा है लोकसभा चुनाव 2019 का, उसमें लालू प्रसाद लगातार और तेज़ी से एक्टिव होते जा रहे हैं। वो ट्वीट करते हैं, Facebook पे लिखते हैं और दहाड़ते हैं, लोगों को बताते हैं कि मैं हूँ, Jail में ही हूँ, लेकिन मैं हूँ। अब देखिए, लालू प्रसाद यादव के साथ साथ उनके पूरे परिवार के लोग भी आखिरी दौर में आते आते काफ़ी ज़्यादा सक्रिय हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा आक्रामक भी हो गए हैं केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार और बिहार की Nitish Kumar की सरकार पर। हम लालू प्रसाद यादव के कुछ ट्वीट्स को देखते हैं, उसमें आपको पता चला है कि वो किस तरह से एक्टिव है और क्या-क्या लिख रहे हैं, किस तरह से अपील कर रहे हैं। तो आपने स्क्रीन पर जो तस्वीर देख रहे हैं आप, ये लालू प्रसाद यादव की ट्विटर हैंडल की तस्वीरें हैं। आप देखिए उस पर लालू प्रसाद यादव ने अभी सबसे लेटेस्ट ट्वीट जो है उनका वो ये है कि मेरे प्यारे बिहार वासियों, इस महत्वपूर्ण चुनाव में झूठ के विक्रेता, पाखंड के उस्ताद, वादों के ठग, दावों के बाजीगर द्वारा झूठ की फ्री अविश्वसनीय अविश्वासी दौर में बड़े-बड़े जुमले फेंके जा रहे हैं। इनके झूठ को लपेटकर इनको जोरदार अपनी वोट की चोट से करारा जवाब दें। ये तो ये तो हो गया लालू प्रसाद यादव का ट्विटर पे जो सबसे लेटेस्ट ट्वीट था वो हमने आपको बताया। अब आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर ये Rabri Devi का ट्विटर हैंडल है, उस पर उन्होंने क्या कुछ लिखा है। Rabri Devi ने लिखा है कि नीतीश के कालिदास जैसन हाल हो गइल बा, उ जवन डाल पर बैठिहन ओकरे के काटतरन। इनका के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा और दलित वर्ग मिलके आगे बढ़ौलस, वही वर्ग के अपमान निजी हित में ओकरा के आरक्षण से बेदखल करे में लागल बाड़न। मोदी संघ ये आरक्षण नौकरी समाप्त करे में लागल बा। तो जाहिर सी बात है ये Rabri Devi का ट्वीट था। एक तरफ जहां उनके पति और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एक्टिव हैं, धारदार ट्वीट्स कर रहे हैं, तो वहीं Rabri Devi, उनका भी ट्विटर हैंडल अगर आप खंगालेंगे तो वो भी सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हैं। तो कुल मिलाकर के Tejashwi Yadav का भी देख ले, Tejashwi Yadav तो हर रोज़ ही तकरीबन सो के उठते हैं और एक ट्वीट कर देते हैं चुनाव प्रचार में निकलने से पहले। Tejashwi Yadav नीतीश सरकार पर हमलावर होते हैं, वो कई मामलों को लेकर के बोलते हैं जिसमें कि विश्वासघात सबसे बड़ी चीज़ होती है। आपको याद होगा विश्वासघात की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो वो जो विधानसभा चुनाव हुआ था जिसमें महागठबंधन ने स्वरूप लिया था, उस महागठबंधन की सरकार बनी और Nitish Kumar बीच में ही महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के शामिल हो गए और उसी वक्त से लगातार उन पर आरोप लगता रहा कि चोर दरवाजे से वो एनडीए में घुसने का काम किया उन्होंने और विश्वासघात का आरोप, जनादेश के अपमान का आरोप, मैंडेट का अपमान का आरोप ये लगाते रहे हैं लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार की तरफ से और ख़ास करके महागठबंधन के नेता। अब जो बात है कि चुनाव आयोग, चुनाव आयोग की बात हम करेंगे, उससे पहले एक बात हम कह दें कि बिहार के डिप्टी सीएम हैं सुशील कुमार मोदी, वो लालू प्रसाद यादव के ट्विटर हैंडल पर सवाल उठाते रहे। वो बोलते हैं कि क्या ये सही है कि किसी पार्टी के नेता जेल में रहते हुए इस तरह के ट्वीट करें और इस तरह की बातें कहें, अपने सोशल मीडिया पर बताएं। सत्ता पक्ष की बात करें तो सुशील कुमार मोदी डिप्टी सीएम है, वो अक्सर लालू प्रसाद यादव के ट्विटर हैंडल पर सवाल उठाते रहे, उनके सोशल मीडिया पर एक्टिव होने को लेकर के सवाल उठाते रहे। चुनाव आयोग को वो खत तक लिख चुके हैं, लेकिन चुनाव आयोग ने साफ साफ कह दिया है कि अगर कोई सजा याफ्ता कैदी है, अगर वो चाहे तो अपने ट्विटर हैंडल पर किसी दूसरे अपने नज़दीकी सदस्य से उस पर ट्वीट करा सकता है, बशर्ते कि जो बातें लिखी जाएं वो आपत्तिजनक ना हो, समाज को ठेस ना पहुंचाए। तो लालू प्रसाद यादव इससे तो बच गए कि जिस तरह से उन पर आरोप लगाए गए कि क्या एक सजा याफ्ता कैदी खुद इस तरह की बातें लिख सकता है अपने ट्विटर अकाउंट पर, क्या उसके ट्विटर हैंडल पर इस तरह से एक्टिविटी हो सकती है। तो चुनाव आयोग ने भी इस पर रोक लगाने से मना कर दिया। और अब जो है कि जैसे जैसे आखिरी दौर आ गया है, शुरू से जब पहले चरण की बात करें, उसके बाद दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे और ये सातवें चरण का चुनाव 19 मई को होने जा रहा है बिहार के 8 लोकसभा सीटों पर। इससे पहले जितना जोर आजमाइश करना है राजनीतिक पार्टियों की तरफ से वो की जा रही है, चाहे जरिया कोई भी हो, माध्यम कोई भी हो। Tejashwi Yadav लालू प्रसाद यादव की जिम्मेदारी निभा रहे हैं, क्षेत्र में जा करके दहाड़ते हैं। Rabri Devi भी कभी कभार निकल जाती हैं बाहर, लेकिन उनकी तबीयत नासाज रहती है, इस वजह से वो चुनाव प्रचार में पूरी तरह से एक्टिव नहीं हो पाती हैं। लेकिन जो सोशल मीडिया है, ये जरिया लालू प्रसाद हो या फिर Rabri Devi हो या फिर तेज प्रताप यादव हो या बात कर ले Tejashwi Yadav की, सभी मिलकर एक साथ केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार और बिहार की नीतीश सरकार पर बरसते दिखाई पड़ते हैं। देखने वाली बात होगी कि इन जोर आजमाइश का क्या कुछ फल मिलता है 23 मई को जब नतीजे आते हैं। आप LiveCities के साथ बने रहिए। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी के सब्सक्राइब कर लें। Facebook पेज को लाइक करें। विस्तार से खबर को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।